विपक्षी दलों के गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance यानी कि आईएनडीआईए इंडिया, जिसमें आम आदमी पार्टी की एंट्री ही शर्तों के आधार पर ही, और उसके बाद एक सवालिया निशान तो अभी तक लगा हुआ है कि इस विपक्षी एकता में कैसी एकता। बाकी पार्टियाँ तो इसकी शर्त मानने के लिए कब से तैयार थी, लेकिन कांग्रेस की वजह से शुरू में काफी समय तक मामला जो है वो ऐसे ही अटका रहा और बाद में कांग्रेस ने भी कुछ नेताओं के विरोध के बावजूद दिल्ली सेवा कानून वाले बिल पर केंद्र सरकार के खिलाफ जाने का फैसला किया, तो आम आदमी पार्टी विपक्षी गठबंधन में शामिल होने के लिए राजी हुई। जहाँ तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है तो पंजाब, दिल्ली, गुजरात और इसी तरीके से तमाम प्रदेश यूनिट इस गठबंधन के लिए कभी भी खुद को तैयार करती नजर नहीं आई है। कुछ सवाल है इस कोर्ट से जुड़े हुए, आइए उन सवालों पर एक नजर, उसके बाद कोर्ट को आगे बढ़ाते हुए उसे डिकोड करेंगे। सवाल यह है कि कब तक चलेंगे साथ, जिस भी इंडिया अलायंस में जिस जितनी भी पार्टियाँ हैं कब तक साथ चलेंगे। लेकिन बात जब कहें कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की आ जाए तो जिस तरीके से पंजाब की आम आदमी पार्टी सरकार ने प्रदेश के कांग्रेस विधायक सुखपाल सिंह खेरा को ड्रग्स के एक पुराने मामले में गिरफ्तार करवाया, उससे ये सवाल फिर से उठने लगा कि क्या कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच कभी स्वाभाविक गठबंधन हो सकता है, कब तक चलेंगे, क्या कांग्रेस आपके बीच इस तरीके का स्वाभाविक गठबंधन होगा भी तो कब तक चलेगा, इन हालातों में कब तक और क्यों बरकरार रहेगी इनकी दोस्ती। आइए इन सवालों को अब हम डिकोड करते हैं। देखिए, पंजाब में पूरी तरीके से जंगल राज, कांग्रेस आगे बढ़ने से पहले पंजाब कांग्रेस के एमएलए की गिरफ्तारी पर पार्टी के प्रदेश से लेकर राष्ट्र नेतृत्व तक की तीखी प्रक्रिया, ये जो तीखी प्रक्रिया आई पंजाब में जंगल राज, ये गौर करने लायक है। पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष राजा वड़िंग ने इसके विरोध में प्रदेश के राज्यपाल से मुलाकात करने के बाद कहा है, पंजाब में देखिए पूरी तरीके से जंगल राज है, ये बात उन्होंने कही, और पुलिस ने सही तरीके से कार्रवाई नहीं की, ये भी बात उन्होंने कही। कहते हैं कि अन्याय सहन करने वाले लोग भी हम नहीं हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे एक मिनट के लिए मान लें कि आम आदमी पार्टी के साथ किसी तरीके का गठबंधन करने के विरोध में पंजाब और दिल्ली कांग्रेस ही ज्यादा आगे चल रही है, आगे रही है, लेकिन इस मसले पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की प्रतिक्रिया भी जो है वो कम गंभीर नहीं है। एज उन्होंने कहा है कि अन्याय अगर कोई करता है तो बहुत दिन टिकता नहीं, अगर अन्याय हमारे ऊपर करेगा तो अन्याय सहन करने वाले लोग भी हम नहीं। अब जिस मकसद से कांग्रेस के साथ वो आई थी, आप आई थी, वो हुई बीती बात। तथ्य ये है, फैक्ट ये है कि जिस वजह से आम आदमी पार्टी इंडिया ब्लॉक में शामिल हुई और खास करके कांग्रेस के साथ उन्होंने हाथ मिलाया, वो कहानी ऐसा लगता है कि कब की खत्म हो चुकी है, अब तो सिर्फ प्रिटेंड हो रहा है। इंडिया ब्लॉक के विरोध के बावजूद केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार वो कानून आसानी से संसद से पास कराकर लागू भी कर चुकी है। सवाल है कि फिर इन दोनों दलों की दोस्ती इन हालातों में कब तक और क्यों बरकरार रहेगी? देखिए, पंजाब में आ, है आमने सामने की लड़ाई। हम पहले पंजाब से ही अगर शुरू करें तो पंजाब में आप देखेंगे कि 2022 का विधानसभा चुनाव आम आदमी पार्टी कांग्रेस सरकार को ही सत्ता से बेदखल करके अप्रत्याशित बहुमत के साथ जीती। वहां कांग्रेस मुख्य विपक्ष की भूमिका में है और आए दिन दोनों दलों में टकराव देखने को मिलता है। दिल्ली में कांग्रेस साफ हुई, आपने पूरी तरीके से धाक जमाई। आम आदमी पार्टी को सबसे पहले 2013 में दिल्ली में बड़ी सफलता मिली, तब भी बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, लेकिन आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के समर्थन से सरकार बनाई। हालांकि कांग्रेस नेताओं की ओर से तभी से यह कहा गया, आज तक कहा जा रहा है इनफैक्ट, कि आम आदमी पार्टी को कांग्रेस के जनाधार पर ही खड़े होने का मौका मिला। अब जब हम राजनीतिक विश्लेषकों की बात करें, उन जानकारों की राय में आगे के चुनावों में ये बात और क्लियर होती चली गई। विधानसभा चुनावों में दिल्ली में बीजेपी का वोट शेयर लगभग अपनी जगह, मतलब थोड़ा ऊपर नीचे कायम रहा, लेकिन कांग्रेस जो है वो पूरी तरीके से साफ होती चली गई। आप इन राज्यों में भी कांग्रेस के लिए बन सकती है एक बहुत बड़ी चुनौती। कौन से राज्य? देखिए, 2022 के दिसंबर में आम आदमी पार्टी की वजह से कांग्रेस को गुजरात में भारी नुकसान की बातें सामने आई। पहले तो ये हुआ, फिर उससे पहले गोवा में भी ऐसी ही सिचुएशन आई जब विधानसभा चुनावों में वैसी ही सिचुएशन पैदा हुई। आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए ताल ठोकी है और हरियाणा के लिए इरादे जाहिर किए, उससे कांग्रेस की प्रदेश इकाइयों के कई बार जो है वो कान खड़े हो चुके हैं और अब भी ऐसी ही सिचुएशन है। अब दूसरी तरफ हम देखें तो ये साफ है कि आम आदमी पार्टी ने राज्य दर राज्य चुनाव लड़कर खुद को राष्ट्र पार्टी के तौर पर अब स्थापित तो किया है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। ये उसका एक बहुत बड़ा लक्ष्य था जो गुजरात चुनाव के बाद और कांग्रेस के अंदर के लोगों के मुताबिक उनकी पार्टी के दम पर हासिल हुआ है। तो आप देखेंगे कि ये जो एक कड़ी है वो ऐसा नहीं है कि पहले आई फिर दूसरी आई, ये कड़ियां जो हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी इनमें जो खाइयां हैं वो और जो है वो बढ़ती चले गई। अगर हम रिसेंट सिनेरियो को देखें और पंजाब की ही बात करें तो पंजाब के ही कांग्रेस के कई जो एमएलए सांसद हैं वो कुछ इस तरीके की बयानबाजी कर चुके हैं, जैसे कि आम आदमी पार्टी के जो तमाम सांसद हैं, विधायक हैं, वो अभी आ, हमारे साथ बने हुए हैं और जल्द ही आम आदमी पार्टी को एक झटका मिलेगा। तो इस तरीके से जो बयानबाजी आई और उसके बाद अब सुखपाल सिंह खेरा का अरेस्ट होना नौ साल पहले का ये मामला, उसके बाद उनकी गिरफ्तारी। तो इन सब सिचुएशन को बाद जो सवाल हमने उठाया वो सवाल उठाना जायज़ भी है कि ऐसे में इनका जो स्वाभाविक गठबंधन है वो आखिर कब तक बनेगा। तो यहाँ पर।